इस وीडियो में हम बात करने वाले हैं कि यहाँ पर आइकोन अपुलिकशन है शाय हुद यह इसमें हम इन दोनों पर्मिशन्स को कैसे इनेबल कर सकते हैं यहाँ पर जो आपकोई दिखा रही है यहाँ पर फोन पर्मिशन्स और आइडिनिटि टि कॉलर्सटिके इसको enable करना है हमें तो जैसे हम इस पर tick करेंगे जह हम disable कर देते हैं basically इनको और इसको भी यहाँ पर basically तो अब यहाँ पर क्या करना होता है हमें यह दुबारा पूशता है और इस सबसे end में आपको इस तरीके से दिखाने लग जाता है permission needed not work without permission access your contact or storage तो इनको allow करना है आपको तो कैसे करेंगे सबसे पहले continue करते हैं तो यहाँ पर यह मांगी लेता है अब यहाँ पर permissions पर जाएए go to settings पर जाएए उसके बाद यहाँ पर permissions पर जाने के बाद SMS phone यहाँ पर लोक्स यह वाली जो permission है इसको सबको allow करना है आपर ठीक है first step आपका यह सारी कर दीजिएगा ठीक है मांग ले तो सारी कर दीए बस यह contact की और मांगेगा और यह start हो जाएगी ठीक है उसके बाद यहाँ पर identity colors इस पर click करिए और यहाँ से जो है इस वाली application को enable कर लिजे यह desktop उपर आ जाएगी ठीक है जो भी को लाएगी उसके बाद continue करेंगे तो आपकी जो यह application है यह चल जाएगी तो इतना सा process रहता है बस इसका अगर वीडियो अच्छी लगी वह तो like कर दीजेगा और चैनल को subscribe भी कर दीजेगा कर दीजेगा कर दीजेगा